Assalamu alaikum students. As we have completed our reading of unit number 1, now come to the resource notes. Open your resource note. आज हम बच्चों वर्ड्स मीनिंग, क्वेश्चन आंसर्स और बुक एक्सरसाइज को देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास वर्ड्स मीनिंग में है the word is fast. Fast मतलब तेज़, ठीक है। कैरी उठाना, लैप गोद, कंबाइन मिलाना। जब आप दो चीज़ों को मिक्स कर देते हैं उसे कहते हैं कंबाइन, इकट्ठा कर मिलाना। टुगेदर इकट्ठा करना, ठीक है, एक साथ। नीचे हमारे पास तीन क्वेश्चन हैं। Number one, name the different types of computer based on their sizes. आपने साइजेस के हवाले से बात करनी है डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंप्यूटर की। आपने बुक में पढ़ा था, सबसे पहले हमारे पास था डेस्कटॉप कंप्यूटर, उसके बाद है लैपटॉप, फिर हमारे पास है टैबलेट, ठीक है। साइजेस के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, इसलिए हमने सबसे पहले डेस्कटॉप, लैपटॉप और टैबलेट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है list two features which make the computer different from humans. आपने कोई से दो फीचर्स लिखने हैं जो कि कंप्यूटर को ह्यूमन से मुख्तलिफ बनाते हैं, उन दोनों का फ़र्क वाज़ेह हो। नंबर वन पे हम लिखते हैं a computer can work very fast, ठीक है, कंप्यूटर ज़्यादा तेज़ी से काम कर सकता है। और उसके बाद देखते हैं computer do not make mistakes, ठीक है, कंप्यूटर गलतियाँ नहीं करता, जबकि अगर आप लोग तेज़ी से काम करते हैं तो आपसे गलतियाँ हो जाती हैं, ठीक है। नंबर थ्री पे है how a laptop can be easier than a desktop computer. कहता है कि लैपटॉप डेस्कटॉप कंप्यूटर से ज़्यादा आसान कैसे हो सकता है, वो इसलिए a laptop is easy to carry anywhere while a computer is not. Laptop को आप आसानी से कहीं भी अपने साथ लेकर जा सकते हैं, जबकि आप कंप्यूटर डेस्कटॉप कंप्यूटर को कैरी नहीं कर सकते, ठीक है। कम टू नेक्स्ट पेज। यहाँ हमारे पास है बुक एक्सरसाइज है, जिसमें आपने इस पिक्चर को देखना है और इस पिक्चर को देखते हुए ही आपने fill in the blanks solve करनी है, ठीक है। कि ये जो वर्ड बैंक है हमारे पास, उसमें देखिएगा डेस्कटॉप है, tablet, smartphone, laptop, all in one computer. वही हमारे पास टाइप्स है कंप्यूटर की। अगर तो आप सबने अच्छे से इन टाइप्स को समझ लिए तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। पिक्चर में देखें बच्चों, ये चेयर पे जो बच्चा बैठा हुआ है इसका नाम है सुफियान। इसके हाथ में क्या है? टैबलेट, ठीक है। और जो बेड पे बच्चा बैठा हुआ है वो कौन है? सुफियान का भाई है, उसके हाथ में लैपटॉप है। और ये जो आदमी खड़ा है इसके हाथ में स्मार्टफोन है, ये सुफियान के फादर हैं। उसके बाद डोर के साथ ये जो बेड साइड टेबल पड़ी हुई है, ये इसके ऊपर कंप्यूटर है ऑल इन वन, ठीक है। और सामने जो स्टडी टेबल है उसके ऊपर डेस्कटॉप कंप्यूटर पड़ा हुआ है, ठीक है। Now let come to the fill in the blanks. First one is the dash computer is placed on the study table near the bed, ठीक है। कहता है जो स्टडी टेबल है उसके ऊपर कौन सा कंप्यूटर है? आप सबको पता है, ये है डेस्कटॉप कंप्यूटर। ठीक हो गया, जो कि टेबल के ऊपर पड़ा हुआ है desktop. Second one is the dash computer is placed on the bed side table near the door. कहते हैं दरवाजे के करीब जो बेड साइड टेबल पड़ी है उसके ऊपर कौन सा कंप्यूटर है? ऑल इन वन कंप्यूटर। ठीक हो गया। Third one is Sufiyan is holding a dash. Sufiyan, ये जो बच्चा चेयर पे बैठा हुआ है इसका नाम है सुफियान, इसके हाथ में क्या है? टैबलेट। नंबर फोर पे देखिएगा, Sufiyan father is using a dash. Sufiyan के फादर कौन सी चीज़ यूज़ कर रहे हैं? स्मार्टफोन। एंड फाइव है, Sufiyan brother is sitting on the bed and playing a game on a laptop. Easily clear है, आपको नज़र आ रहा है कि उसके हाथ में लैपटॉप है। ठीक है, नेक्स्ट पेज पे देखते हैं, हमारे पास है ट्रू फॉल्स। नंबर वन पे कहते हैं we can place a desktop computer on our palm. Palm का मतलब हथेली। कहता है कि हम डेस्कटॉप कंप्यूटर को अपनी हथेली पे रख सकते हैं। क्या ऐसा है? नो, तो हम लिखेंगे false. Computer can not do difficult calculations. कहता है कंप्यूटर मुश्किल सवालात हल नहीं कर सकता, मुश्किल जो कैलकुलेशंस है वो नहीं कर सकता, जबकि कंप्यूटर डिफ़िकल्ट कैलकुलेशंस भी कर सकता है। ठीक है, तो ये भी false. Computer can store a lot of information. Yes, computer can. ठीक है, कंप्यूटर बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन को स्टोर कर सकता है। ट्रू। नंबर फोर पे देखिएगा, a laptop is heavier than a desktop computer. कहता है लैपटॉप डेस्कटॉप कंप्यूटर से ज़्यादा हैवी है। गलत, जबकि लैपटॉप स्मॉलर है और लाइटर है। ठीक है, ये फॉल्स आएगा। A desktop computer works on battery. No, नीचे पिक्चर में देखिएगा, ये आपके पास डेस्कटॉप कंप्यूटर है, ये बैटरी पे काम नहीं करता है। ठीक है, ये फॉल्स है। Label the different parts of the picture. Class one में ऑलरेडी आप लोग ये कर चुके हैं, मॉनिटर, माउस, सीपीयू, कीबोर्ड। ठीक है, नीचे क्वेश्चन दिया गया है, which type of computer does the picture show. इस पिक्चर का पूछा गया कैसे है, इसमें कौन सी पिक्चर शो की गई है, तो आप लोग सारे बहुत अच्छे से जानते हैं, ये डेस्कटॉप कंप्यूटर है। नेक्स्ट पे देखिएगा, कहता है name each type computer shown below, write any three differences between them. अच्छा जी, कहते हैं इस पिक्चर को देखें, लैपटॉप और टैबलेट, अच्छे से आप लोगों को पता है, पहले इनके नेम लिखिएगा, लैपटॉप, टैबलेट। लैपटॉप को कीप इन लैप, इसको आप गोद में रख सकते हैं, और टैबलेट को होल्ड इन हैंड, इसको आप अपने हाथ में रखते हैं, होल्ड करते हैं, पकड़ते हैं। लैपटॉप है जी कंप्यूटर शेप्ड और tablet mobile shaped. And third one is has button. Laptop के आपको पता बटन्स होते हैं और टैबलेट हैज़ टच स्क्रीन। ठीक है, फर्स्ट चैप्टर की आज हमने एक्सरसाइज भी कर ली है। आपने अच्छे तरीके से इसको लर्न करना है और अच्छे से प्रिपेयर करना है। Don't waste your time.
अपने बेस्ट ट्राई करें, अच्छे से ये पूरा पूरा याद करें और टाइम वेस्ट नहीं करना, ठीक है? Good luck, take care of yourself. अल्लाह हाफिज़।